हेलो प्यारे फ्रेंड्स, कैसे हैं? आज इस छोटे से वीडियो में हम क्लास टेंथ के एक बहुत ही interesting lesson footprints without feet को हिंदी में ट्रांसलेट करेंगे। दोस्तों, ये कहानी है एक बड़ी ही अजीब कैरेक्टर ग्रिफिन द साइंटिस्ट की, आप कह सकते हैं एक तरह से एक मिस्टर इंडिया की कहानी है। बड़ा ही मज़ा आएगा इसे पढ़ने में। आइए शुरू करते हैं word by word translation. Okay, the two boys started in surprise, दो लड़कों ने शुरू किया आश्चर्य में, at the fresh muddy imprints, दो ताज़ा कीचड़ से सने हुए निशान, of a pair of bare feet, एक जोड़ा नंगे पैरों के। What was a bare footed man doing, क्या कर रहा था एक नंगे पैर आदमी, on the steps of a house, एक घर की सीढ़ियों पर, in the middle of London, London शहर के बीचों बीच में। And where was the man, और सवाल ये था आखिर वो आदमी कहाँ था। एज दे गेज्ड, जैसे जैसे वे देखते जा रहे थे, a remarkable sight met their eyes, उनकी आंखों के सामने एक आश्चर्यजनक दृश्य आ रहा था। A fresh footmark appeared from nowhere, एक जोड़ा ताज़ा निशान पैरों का फिर प्रकट हो गया न जाने कहाँ से। Further footprints followed one after another, और एक के बाद दूसरा पैरों के निशान बनते गए। डिसेंडिंग द स्टेप्स, सीढ़ियों से उतरते हुए, and progressing down the street, और चलते हुए गली तक पहुंच गए। द बॉयज़ फॉलोड, लड़कों ने पीछा किया, फैसिनेटेड, आश्चर्यचकित होकर, अनटिल द मडी इम्प्रेशन, जब तक वो कीचड़ से भरे हुए निशान, बीकेम फेंटर एंड फेंटर, धुंधले से धुंधले ना होते गए, and at last disappeared all together, और आखिर में जाकर गायब हो गए। The explanation of the mystery was really simple enough, इस रहस्यमयी घटना का जो वृतांत है बहुत ही साधारण सरल है। द बिविल्डर्ड बॉयज, ये उलझन से भरे हुए बच्चे, हैड बीन फॉलोइंग, पीछा कर रहे थे, आ साइंटिस्ट, एक वैज्ञानिक का, हु हैड जस्ट डिस्कवर्ड, जिसने ताज़ा ताज़ा खोज की थी, how to make the human body transparent, कैसे मानव का शरीर पारदर्शी हो सकता है। ग्रिफिन द साइंटिस्ट, ग्रिफिन नाम के वैज्ञानिक ने had carried out experiment after experiment, एक के बाद दूसरा प्रयोग किया, टू प्रूव, सिद्ध करने के लिए, that the human body could become invisible, कि मानव का शरीर अदृश्य हो सकता है। फाइनली ही स्वालोड, अंततः उसने निगल ली, सर्टेन रेयर ड्रग्स, कुछ विशेष किस्म की दुर्लभ औषधि, and his body became as transparent as a sheet of glass, उसका शरीर अदृश्य हो गया जैसे कि शीशे की चादर। Though it also remained as solid as a glass, यद्यपि ये उतना ही ठोस रहा जितना कि शीशा होता है। Brilliant scientist though he was, यद्यपि बहुत ही बुद्धिमान वैज्ञानिक था, Griffin was rather a lawless person, लेकिन ग्रिफिन कानून की अवहेलना करने वाला व्यक्ति था। हिज लैंडलॉर्ड डिसलाइक्ड हिम, उसका मकान मालिक उसे पसंद नहीं करता था। And try to eject him, और उसे घर से बाहर निकालने का प्रयास करता था। इन रिवेंज, बदले में Griffin set fire to the house, Griffin ने उसके घर में आग लगा दी। To get away without being seen, बिना किसी को दिखे भागने के लिए he had to remove his clothes, उसे अपने कपड़े उतारने पड़े। Thus it was that he became a homeless wanderer, इस प्रकार वो बेघर बंजारा घुमक्कड़ बन गया। विदाउट क्लॉथ्स, बिना कपड़ों के, विदाउट मनी, बिना पैसे के, एंड क्वाइट इनविजिबल, लेकिन वो अदृश्य था, एक तरह से mister India. Until he happened to step in some mud, जब तक कि उसके पैर कीचड़ में ना पड़े, and left footprints as he walked, और भागते समय पैरों के निशान उसने ना छोड़े थे। He escaped easily enough from the boys, वह उन लड़कों से आसानी से बच सकता था। Who followed his footprints in London, जिन्होंने उसके पैरों के निशानों का पीछा किया लंदन में। But his adventures by no means over, लेकिन उसके ये साहसिक कारनामों का समय भी समाप्त नहीं हुआ था। He had chosen a bad time of the year, क्योंकि उसने एक बहुत बुरा समय चुना था साल का। To wander about London without clothes, London जैसे शहर में बिना कपड़ों के। It was a mid winter, मध्य जाड़े का मौसम। The air was bitterly cold, हवा बर्फीली ठंडी। And he could not do without clothes, और बिना कपड़ों के वह कुछ नहीं कर सकता था। Instead of walking about the streets he decided to slip into a big London store for warmth. London की गलियों में भटकने के बजाय उसने लंदन के एक बड़े स्टोर में शरण लेने की सोची गर्मी पाने के लिए। Closing time arrived and as soon as the doors were shut, जैसे ही दुकान बंद करने का समय हुआ, Griffin was able to give himself the pleasure of clothing. Griffin ने अपने शरीर को कपड़ों का आनंद दिया एंड फीडिंग हिमसेल्फ, और खिलाया खुद को, विदाउट रिगार्ड टू एक्सपेंस, बिना किसी खर्चे की चिंता किए। He broke open boxes and wrappers, उन्होंने बॉक्सेस खोले, उनके रैपर्स खोले, and fitted himself out with warm clothes, और गरम गरम कपड़े पहने। सून विद शूज, शीघ्र ही उसने जूते, an overcoat and a wide brimmed hat, एक बढ़िया सा हैट पहना। He became a fully dressed and visible person, अब वह एक पूरी तरह से दर्शनीय या दिखाई देने वाला व्यक्ति लग रहा था। In the kitchen of the restaurant, restaurant के किचन में ही found cold meat and coffee, उसे ठंडा मीट और कॉफ़ी मिली। And he followed up the meal with sweets, और उसके बाद उसने मिठाई खाई, एंड वाइन और शराब पी, taken from the grocery store, उसने किराने की दुकान से ली हुई शराब पी और मिठाई खाई। फाइनली अंततः ही settled down to sleep on a pile of quilts, वह रजाइयों के ढेर पर आराम से सो गया। If only Griffin had managed to wake up in good time, काश ग्रिफिन समय से उठ गया होता। All might have been well, सब कुछ ठीक होता। As it was he did not wake up until the assistants were already arriving next morning, लेकिन अगले दिन दुकान के सहायकों के आने तक वह उठ नहीं पाया। When he saw a couple of them, और जब उसने देखा उनमें से कुछ अप्रोचिंग बढ़ते हुए, ही पैनिक्ड, वो घबरा गया, एंड बिगिन टू रन, और भागने लगा। दे नेचुरली गेव चेस, उन्होंने भी उनका पीछा किया। इन द एंड, अंत में, he was able to escape, वो बच पाया। Only
Only by quickly taking off his newly found clothes, अपने जो ताज़ा ताज़ा उससे नए कपड़े मिले थे उन्हें उतारने के बाद। सो वंस मोर, एक बार फिर, ही फाउंड हिमसेल्फ, उसने पाया खुद को इनविजिबल, अदृश्य, but naked in the chill January air, लेकिन जनवरी की ठंडी हवा में अपने आप को बिना कपड़ों का। This time he decided to try the stock of a theatrical company, इस बार उसने कोशिश की एक नाटक कंपनी में जाने की। In the hope of finding, इस आशा में पाने की, नॉट ओनली क्लॉथ्स, केवल कपड़े ही नहीं, बट ऑल्सो समथिंग, बल्कि कुछ, that would hide the empty space above his shoulders, जो कंधों से ऊपर का जो रिक्त स्थान है उसे भर दे। शिवरिंग विथ कोल्ड, ठंड में कांपते हुए ही हरीड टू ड्रूरी लेन, वो ड्रूरी लेन में पहुंचा। The centre of the theatre world, जो थिएटर वर्ल्ड का एक प्रमुख केंद्र था। He soon found a suitable shop, उसे जल्दी ही एक अच्छी दुकान मिल गई उपयुक्त। He made his way invisible, वो अदृश्य होकर वहाँ पहुँचा, अप स्टेयर्स, सीढ़ियों से ऊपर, and came out a little later, और बाद में बाहर आया, वियरिंग बैंडेजेस, पट्टियाँ बांधकर, राउंड हिज फोरहेड, अपने माथे पर, डार्क ग्लासेस, डार्क कलर के चश्मे, फॉल्स नोज, नकली नाक, बिग बशी साइड विस्कर्स, बड़े बड़े गलमुच्छे, एंड अ लार्ज हैट, एक बड़ा टोप। To escape without being seen, बिना देखकर वहाँ बचने से, ही callously attack the shopkeeper from behind, उसने दुकानदार को पीछे से बड़ी निर्दयता से अटैक किया, मारा। आफ्टर विच, उसके बाद ही रॉब्ड हिम, उसे लूटा, of all the money he could find, जो भी पैसा जो उसे मिल सका। सो फ्रेंड्स, कहानी का ये भाग कैसा लगा? कहानी का अगला भाग हम अगले वीडियो में ट्रांसलेट करेंगे। ओके, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। English by S Goswami. Bye.